हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों लास्ट ईयर हम लोग का सिक्स्थ चैप्टर था क्लासिफिकेशन ऑफ द प्लांट। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं animal classification. 10th में ये सिक्स्थ चैप्टर है दोस्तों। तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले animal classification की हिस्ट्री, फिर नया मेथड, फिर एक किंगडम एनिमेलिया के सभी फाइलम नॉन फाइलम के, अ, सब फाइलम के कैरेक्टर्स। तो सबसे पहले ये चार्ट दिया गया है हम लोग को, बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट है, तीन मार्क या दो मार्क का आ सकता है, तो तैयार रहें। सबसे पहले पूछा गया लिविंग ऑर्गेनिज्म, दोनों बॉक्स खाली है। तो पहले बॉक्स में आएगा प्रोकैरियोटिक, दूसरे बॉक्स में आएगा यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक मतलब प्रो मतलब ओल्ड प्रिमिटिव, कैरियो मतलब न्यूक्लियस, मतलब पुराना nucleus, undeveloped nucleus. Eukaryotic, you मतलब ट्रू, कैरियोटिक मतलब न्यूक्लियस, तो true nucleus, well developed nucleus. तो प्रोकैरियोटिक में आता है किंगडम मोनेरा, यूकैरियोटिक में फिर यूनिसेलुलर, मल्टी सेलुलर, मतलब किस तरीके से क्लासीफाई किए गए हैं। तो सबसे पहले दो ग्रुप बना, पहले प्रोकैरियोटिक, यूकैरियोटिक। तो प्रोकैरियोटिक में किंगडम मोनेरा आया, फिर यूकैरियोटिक में यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर में विथ सेल वॉल और विदाउट सेल वॉल। तो विदाउट सेल वॉल में आया एनिमल एनिमेलिया, और विथ सेल वॉल में आए दो लोग, एक ऑटोट्रॉपिक और एक हेट्रोट्रॉपिक। ये आएगा आपका हेट्रो, ये आएगा ऑटो, और यूनिसेलुलर किंगडम प्रोटिस्टा। तो इस तरीके से आप लोग याद कर लें इसको। दो दो चार दो छः बॉक्स खाली है, मतलब तीन मार्क्स का ये आपको पूछ सकता है। तो अब आगे बढ़ते हैं। ये लिविंग ऑर्गेनिज्म को सबसे पहले इसी तरीके से क्लासीफाई किया गया था। तो आज हम लोगों के पास बहुत सारे मिलियंस ऑफ एनिमल स्पीसीज़ हैं, अप्रॉक्सीमेटली सात मिलियन मतलब सत्तर लाख स्पीसीज़ हैं हमारे पास, और सभी को पढ़ना इतना इजी नहीं है। इसीलिए यहाँ पे एनिमल को क्लासीफाई किया गया है ताकि स्टूडेंट्स को स्टडी जो है या फिर किसी की भी स्टडी इजी पड़ जाए, क्योंकि सत्तर लाख स्पीसीज़ को तो आप लोग पढ़ नहीं सकते, तो सभी को अलग-अलग क्लासीफाई कर दिया गया है। तो उसके बेनिफिट्स क्या हुए? बेनिफिट्स आ चुका है 2019 बोर्ड एग्जाम में दो मार्क का, बी प्रिपेयर्ड। तो सबसे पहले study of animals becomes convenient, convenient मतलब ईजियर, तो इसके कारण स्टडी ईजी हो गई। फिर कुछ एनिमल्स को स्टडी अगर आप लोग कर लेंगे ग्रुप में तो पूरे एनिमल्स की जानकारी आपको मिल जाएगी, सारे एनिमल्स भी वैसे ही होते हैं जैसे अभी हम लोग पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। एनिमल एवोल्यूशन का हमें थोड़ा सा आइडिया मिलता है, एनिमल्स को हम लोग आसानी से आइडेंटिफाई कर पाएंगे। ये हमें समझाने में मदद करता है कि एनिमल्स का लिविंग ऑर्गेनिज्म से दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म से क्या रिलेशनशिप है, और हमें ये भी समझाता है कि अलग-अलग एनिमल का अलग-अलग हैबिटेट मतलब रहने की जगह किस तरीके से होती है और उनका नेचर में क्या रोल है। और हमें ये भी समझाता है कि एनिमल का अडाप्शन मतलब नेचर में कैसे उसने अपने आप को ढाला, वो भी हमें ये समझाता है। तो सबसे पहले ग्रीक फिलोसॉफर एरिस्टोटल, इन्हें फादर ऑफ बायोलॉजी कहा जाता है, ये पहले इंसान थे जिन्होंने animal classification किया।
तो इन्होंने animal classification किया बॉडी साइज पे, हैबिट पे और हैबिटेट पे। फिर हैबिट मतलब उनकी आदतें, हैबिटेट मतलब रहने की जगह। फिर उसके बाद जैसे डेवलपमेंट आया science में तो इनका क्राइटेरिया चेंज कर दिया गया और क्लासिफिकेशन प्रपोज्ड बाय अरिस्टोटल, जो क्लासिफिकेशन था अरिस्टोटल का, उसको आर्टिफिशियल मेथड बोला जाता था। आ सकता है बोर्ड में, ये लाइन याद रखें। अरिस्टोटल के अलावा थियोफ्रेस्टस प्लिनी और जॉन रे लिनेस, इन्होंने भी परफॉर्म किया animal classification. और फिर नेचुरल सिस्टम आया, जिसने नेचुरल सिस्टम फॉलो किया। और फिर उसके बाद दूसरे क्राइटेरिया ले लिए गए, जैसे body organisation, types of cell, chromosome, biochemical properties etcetera. इन सभी प्रॉपर्टीज़ को मद्देनज़र रखते हुए क्लासीफाई किया गया। और उसके बाद सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन एवोल्यूशन पे बेस्ड था और इसको डोबज़ैंस्की और मेयर ने क्लासीफाई किया है। बट जो रिसेंटली मतलब कुछ साल पहले ही कार्ल वोस ने एक अलग मेथड प्रपोज किया है animal classification का, मतलब एनिमल्स को अभी भी क्लासीफाई किया जा रहा है। तो सबसे पहले ट्रेडिशनली मतलब बहुत साल पहले जब क्लासीफाई किया गया था तो उनको दो ग्रुप में डिवाइड किया गया था, एक नॉन कॉर्डेट्स, एक कॉर्डेट्स। अब ये कॉर्डेट्स क्या है, नया टॉपिक। जी हाँ दोस्तों, कॉर्डेट्स नया टॉपिक है। और कॉर्डेट मतलब हमारी बॉडी में नोटोकॉर्ड मतलब वर्टिब्रल कॉलम जो है हम लोग का, तो पीछे जो है हम लोग की रीढ़ की हड्डी, बैकबोन, तो वहाँ पे एक नोटोकॉर्ड होता है। तो वो रॉड लाइक नोटोकॉर्ड अगर प्रेजेंट है हमारी बॉडी में, और नोटोकॉर्ड आपको बता देते हैं, नोटोकॉर्ड जो होता है वो long rod like supporting structure होता है डोर्सल साइड पे। डोर्सल मतलब पीछे साइड, वेंट्रल मतलब आगे साइड। ये नर्व्स टिश्यू को अलग रखता है बॉडी से, अगर एक साथ आ जाएंगी तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो notochord is nothing but a rod like part which provide support to the body. तो ये सपोर्ट देता है बॉडी को। तो नो नॉन कॉर्डेट उसे बोलेंगे जिसके अंदर कॉर्डेट नोटोकॉर्ड नहीं होगा, और कॉर्डेट उसे बोलेंगे जिसके अंदर नोटोकॉर्ड होगा। तो नॉन कॉर्डेट के कैरेक्टर्स हैं, नोटोकॉर्ड नहीं होगा, बॉडी उससे सपोर्ट नहीं होगी, फेरेंजियल गिल्स नहीं होंगे रेस्पिरेशन के लिए। फेरेंजियल गिल्स अगर आप लोग को देखने हैं तो आप लोग मछलियों को देखिए किस तरीके से वो सांस लेती हैं। नर्व कॉर्ड जो होगा तो वो वेंट्रल मतलब जो पीछे हम लोग का नर्व कॉर्ड होता है वो उन लोग को आगे वेंट्रल साइड पे होगा, सॉलिड होगा और पेयर्ड ग्रुप में होगा। पेयर्ड मतलब दो दो के ग्रुप में। हार्ट जो होगा वो वेंट्रल साइड, डोर्सल साइड, मतलब हम लोग का हार्ट कैसा होता है, वेंट्रल साइड आगे होता है, पर उनका हार्ट जो दिल होगा वो पीछे के साइड होगा। अब कॉर्डेट्स के कैरेक्टर, कॉर्डेट्स में बॉडी सपोर्ट होगी नोटोकॉर्ड से, फेरेंजियल गिल्स या लंग्स प्रेजेंट होंगे रेस्पिरेशन के लिए, नर्व कॉर्ड पीछे होगा, हॉलो होगा, हार्ट आगे होगा, मतलब ये हमारे ही कैरेक्टर्स हैं।
अब कॉर्डेट्स को अगर आप लोग देखेंगे तो ये मसल है, ये नोटोकॉर्ड है, ये नर्व कॉर्ड है, ये माउथ है, gill slit, anus, tail fin. Nerve cord देखें तो आप लोग पीछे साइड है, तो मतलब ये कॉर्डेट है। अभी एनिमल्स को इसी तरीके से क्लासीफाई किया गया। तो सबसे पहले किंगडम एनिमेलिया, फिर किंगडम एनिमेलिया के बाद सब किंगडम बनाया गया नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट। फिर नॉन कॉर्डेट में रखे गए दस phylum, Protozoa, Porifera, Cnidaria, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, इन सभी को रखा गया था। बट इसके बाद जो प्रोटोजोआ था उसकी जगह एक नया फाइलम ऐड हुआ, इसको हटा दिया गया, जिसको हम लोग बोलते हैं यू दूसरा कॉर्डेटा, मतलब कि दूसरा है वो, आ, उसे हम लोग बोलते हैं इकाइनोडर्मेटा। ये एक नया कैरेक्टर आ गया कॉर्डेटा। जैसा आप लोग देखें तो प्रोटोजोआ की जगह पे कॉर्डेटा आ गया। तो ये ट्रेडिशनल मेथड था, पहले ट्रेडिशनल मेथड बोल पढ़ते हैं, कंफ्यूज मत होइए आप लोग। तो सबसे पहले नॉन कॉर्डेट में ये दस फाइलम रखे गए, फिर कॉर्डेट्स में फाइलम बनाया गया कॉर्डेटा, और उसके बाद इसमें फाइलम कॉर्डेटा में सब फाइलम आए, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा में क्लास था, सबसे पहले आपका आता है किंगडम, फिर आता है सब किंगडम, फिर फाइलम, फिर सब फाइलम, फिर क्लास। तो इस तरीके से सभी लोग अरेंज होते हैं। फिर क्लास में कौन कौन से थे? Cyclostomata, Pisces, Amphibia, reptile, Aves, Mammalia. तो ये कन्वेंशनल मतलब पुराना मेथड था, बट आज भी कुछ लोग इसे प्रैक्टिस करते हैं, बट आजकल न्यू मेथड आया है। तो ये क्लासिफिकेशन के लिए रॉबर्ट विटाकर ने दिया था इसे, ऑर्गेनिजम्स को उन्होंने ही क्लासीफाई किया था, सभी ऑर्गेनिजम्स को, एनिमल्स को ही नहीं, सिर्फ प्लांट से लेके सभी को। बट आजकल जो सिस्टम आया है उसमें बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं, फिर बॉडी सिमेट्री देखते हैं, फिर बॉडी कैविटी, फिर जर्माइनल लेयर, फिर सेगमेंटेशन। इन पांचों चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए वो क्लासीफाई करते हैं। तो क्राइटेरिया ये पांच है, इन पांचों क्राइटेरिया को याद रखें, हो सकता है कॉन्सेप्ट मैप के लिए आ जाए। तो सबसे पहले पांच मतलब ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो हर ग्रेड पे होती है। सबसे पहले सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है? सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन मतलब अगर आपकी बॉडी में सेल बना, सेल बनना सबसे पहले पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हमारी बॉडी में सेल बनता है, सेल के बाद ग्रुप ऑफ सेल बनते हैं, फिर बनता है टिश्यू, टिश्यू के बाद ग्रुप ऑफ टिश्यू आते हैं, बनता है ऑर्गन, फिर ऑर्गन के बाद बनता है ऑर्गन सिस्टम, फिर उसके बाद बनती है पूरी बॉडी। तो ये आपको पता होगा, जैसे वर्ड से एक लेटर से वर्ड बनता है, वर्ड से फ्रेज बनता है, फ्रेज से सेंटेंस बनता है, सेंटेंस से पैराग्राफ, पैराग्राफ से कई सारे पैराग्राफ मतलब एक चैप्टर, चैप्टर से बहुत सारे चैप्टर मतलब एक बुक। तो इस तरीके से बुक बनती है। तो उसी तरीके से हमारी बॉडी बनती है। तो इन लोगों का कैसा होता है कि सेल, सेल तो बना सबकी बॉडी में, बस सेल के बाद टिश्यू नहीं बना। सेल के बाद अगर टिश्यू नहीं बना तो वैसी ऑर्गेनाइजेशन को बोलेंगे सेलुलर ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो उसके बाद आता है tissue grade organisation. Tissue grade organisation में सेल से टिश्यू बना बट टिश्यू से ऑर्गन नहीं बना, तो उसे हम लोग बोलेंगे टिश्यू ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन।
अभी ऑर्गन ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन किसे बोलेंगे? जिसमें बॉडी में सेल से टिश्यू बनेगा, टिश्यू से ऑर्गन बनेगा, बट ऑर्गन सिस्टम नहीं बनेगा, बॉडी नहीं बनेगी, उसे हम लोग बोलेंगे ऑर्गन ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और उसके बाद अगर पूरी बॉडी बन गई तो उसे हम लोग बोलेंगे ऑर्गन सिस्टम ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन। तो मुझे लगता है चारों टाइप की ऑर्गेनाइजेशन आप लोग को समझ में आया होगा। अब यहाँ पे जो ये फिगर दिख रहा है ये आ चुका है 2020 मार्च बोर्ड एग्जाम में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कर लें, पूरे फिगर को फिल कर लें। तो ये है आपका हेड, ये है आपका माउथ, ये है आपका लंग्स, फिर ये है आपका हार्ट, फिर ये है आपका लीवर, किडनी, और ये है आपका आर्म, फिर उसके बाद ये है फोर हैंड, और फिर उसके बाद ये है थाइज, ये मसल थाइज। तो इन सभी को आप लोग याद कर लें अच्छे से। फिर ये पहला क्राइटेरिया था ऑर्गन ग्रेड, मतलब ग्रेड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, किस तरीके से एनिमल्स जो हैं उनकी बॉडी में कितनी ऑर्गेनाइजेशंस हुई हैं उसके हिसाब से। अभी दूसरा आता है बॉडी सिमेट्री। बॉडी सिमेट्री पहले ये समझ लेते हैं सिमेट्री क्या होता है। सिमेट्री मतलब एक इमेजिनरी लाइन जिसको हम लोग पास करें तो बॉडी दो पार्ट में डिवाइड हो। जैसे मैं इनकी बॉडी से एक लाइन पास करूं तो अगर मैं यहाँ पे पास किया तो उसके बाद इसकी बॉडी आधा यहाँ गई, आधा यहाँ गई, मतलब दो पार्ट में डिवाइड हो गई। तो वो सिमेट्री होता है एक लाइन जिससे हम लोग डिवाइड करते हैं। अब जो सिमेट्री होता है वो तीन टाइप का होता है, एक असिमेट्री, एक रेडियल सिमेट्री, एक बायलेटरल सिमेट्री। तो असिमेट्री मतलब एक बॉडी को अगर मैं कहीं से भी डिवाइड करूं तो वो डिवाइड ना हो तो उसे हम लोग बोलेंगे असिमेट्री। इक्वल पार्ट में, हाँ, ऐसा नहीं कि आधा पार्ट इधर गया और उधर पूरा पार्ट से थोड़ा कम आ गया, तो वो गलत हो जाएगा। बॉडी डिवाइड हो बट इक्वल पार्ट में डिवाइड हो तो हम लोग उसे सिमेट्री कहेंगे। तो अगर बॉडी इक्वल पार्ट में डिवाइड होती है और एक ही जगह से डिवाइड होती है तो उसे हम लोग बोलेंगे बायलेटरल सिमेट्री। सिमेट्री जैसे यहाँ पे एक डियर को काटा गया है, मतलब दिखाया गया है, तो यहाँ से अगर इसको डिवाइड करें तो एक पार्ट यहाँ आया, नोज़ का आधा पार्ट, एक आँख, एक कान, आधा मुंह, आधी पूंछ यहाँ आई, दो पैर यहाँ आए चार में से, और आधी चीज़ें वहाँ गई, तो ये हो जाएगा हम लोग का बायलेटरल सिमेट्री। बायलेटरल मतलब दो, सिमेट्री। तो दो पार्ट में अगर डिवाइड होता है तो बायलेटरल सिमेट्री। और जैसे एक बॉटल होती है, बॉटल को अगर मैं कहीं से भी काटूं तो मुझे बहुत सारे दो इक्वल पार्ट मिलेंगे ही। अगर मैं उसको कहीं से भी काटूं तो भी मुझे इक्वल पार्ट मिलेंगे ही, तो उसे मैं बोलूँगा रेडियल सिमेट्री। जैसे ये ऑर्गेनिज्म दिखाया गया है, इसको यहाँ से भी काटा गया है, यहाँ से भी काट सकते हैं, यहाँ से भी काट सकते हैं, तो इसको बोलेंगे रेडियल सिमेट्री। अब कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसको कहीं से भी काटो बस बस इक्वल पार्ट नहीं मिलने वाले हैं, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को बोलते हैं असिमेट्रिकल। जैसे ये ऑर्गेनिज्म देखें आप लोग, तो मैं अगर यहाँ से काटूं तो ये ज़्यादा आ गया, यहाँ से काटूं तो ये बढ़ गया, वहाँ से काटूं तो आधा यहाँ आया, यहाँ पूरा आ गया, तो कहीं से भी इक्वल पार्ट नहीं मिलने वाले हैं। तो ये असिमेट्रिकल मतलब नहीं कटने वाला, इसकी सिमेट्री है ही नहीं।
तो ये आप लोग याद रखें। फिर तीसरा है हम लोग का जर्म लेयर। जर्म लेयर्स कैसे हैं? जर्म लेयर दो टाइप के, जर्म लेयर बनते कब हैं? सबसे पहले हमारी बॉडी में जब जाइगोट फॉर्म होता है तो ब्लास्ट्रूला बनता है, गैस्ट्रूला बनता है, तो उस समय जर्माइनल लेयर्स बनते हैं। जब लेयर्स बनते हैं तो उसमें तीन टाइप की लेयर बनती हैं, मेसोडर्म, एंडोडर्म और एक्टोडर्म। तो उस समय जब ये लेयर्स बनती हैं तो सबसे पहले यही लेयर्स बनती है, उसके बाद बॉडी बनती है। तो अगर एक लेयर डेड है, मतलब एक लेयर प्रेजेंट नहीं है या फिर है बट वेल डेवलप्ड नहीं है, तो उसे हम लोग बोलेंगे डिप्लोब्लास्टिक, मतलब दो ही लेयर हैं। बट अगर बीच वाला लेयर मतलब मेसोडर्म प्रेजेंट है तो उसे हम लोग बोलेंगे ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो इसे आप लोग याद रखें। उसके बाद बॉडी कैविटी, कैविटी मतलब जगह। अगर बॉडी में जगह है, बॉडी में कहीं पे कैविटी है, अब ऐसा मत सोचिए आप लोग कि मेरे पेट में जगह है मतलब मैं यूसिलोमेट, नहीं नहीं, बॉडी में कैविटी मतलब ऐसी जगह पे कैविटी जहाँ पे नहीं रहना चाहिए बट वहाँ पे है, तो उसको हम लोग बोलेंगे यूसिलोमेट। मतलब जैसे यहाँ पे देखें तो आप लोग मेसोडर्म, एंडोडर्म, एक्टोडर्म के बीच में यहाँ पे सिलोम, सिलोम मतलब कैविटी, कैविटी है तो उसे हम लोग बोलेंगे यूसिलोमेट। You मतलब ट्रू, सिलोमेट मतलब गैप, कैविटी। उसके बाद स्यूडोसिलोमेट मतलब अगर कैविटी है बट वो किसी और चीज़ से बनी हुई है, तो सबसे पहले आप लोग को समझाना पड़ेगा कि किसी और चीज़ से कैसे। तो जो बॉडी कैविटी होती है इनिशियल पीरियड में, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में, तो बॉडी की जो कैविटी होती है वो बनती है मेसोडर्म से, मेसोडर्म से या तो गट से, जो बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। तो मेसोडर्म से बनती है या तो गट से बनती है। तो इन दोनों चीज़ों से अगर बॉडी बनी तो उसे बोलेंगे यूसिलोमेट, मतलब वो प्रेजेंट है, ट्रू है। बट अगर बॉडी कैविटी किसी और चीज़ से बनी तो उसे हम लोग बोलेंगे स्यूडोसिलोमेट, वो मेसोडर्म से अगर नहीं बनी तो। अब एसिलोमेट मतलब बॉडी कैविटी होगी ही नहीं, इसके अंदर बॉडी कैविटी होगी ही नहीं। तो तीनों चीज़ को क्लियर रखें। एसिलोमेट मतलब बॉडी कैविटी नहीं होगी, यूसिलोमेट में बॉडी कैविटी होगी और बनी होगी मेसोडर्म या गट से, स्यूडोसिलोमेट में भी बॉडी कैविटी होगी बट नहीं बनी होगी मेसोडर्म से। तो ये चीज़ को क्लियर रखें। तो बॉडी सेगमेंटेशन पर जाते हैं अब। अब बॉडी सेगमेंटेशन मतलब ऑर्गेनिज्म की बॉडी को कितने पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है उसे हम लोग बोलते हैं body cavity. Each small unit of the body is called as segment. जैसे केचुआ होता है, केचुए को मैं कितने सारे सेगमेंट्स में डिवाइड कर सकता हूँ, उसमें सेगमेंट्स प्रेजेंट भी होते हैं, तो उसको बोलते हैं बॉडी सेगमेंटेशन। तो पांचों क्राइटेरिया क्लियर हैं। तो अभी ट्री डायग्राम देखते हैं।
ट्री डायग्राम नहीं, कॉन्सेप्ट चार्ट। तो सबसे पहले किंगडम, फिर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, फिर बॉडी सिमेट्री, फिर बॉडी कैविटी, फिर फाइलम। तो किंगडम में सेलुलार ग्रेड और टिश्यू ग्रेड। सेलुलार ग्रेड में आसिमेट्रिकल में एसिलोमेट में आता है फाइलम पोरीफेरा। टिश्यू ग्रेड में आता है radial symmetry, bilateral symmetry. Radial symmetry में एसिलोमेट वो है निडेरिया, और बायलेटरल सिमेट्री में बहुत सारे लोग आते हैं। तो बायलेटरल सिमेट्री में एसिलोमेट में ये भी आता है प्लेटी हेलमिंथस। मतलब कि अगर आप लोगों ने कॉन्सेप्ट को याद रख लिया तो आप लोग पूरा कैरेक्टर लिख सकते हैं। जैसे पोरीफेरा को कैरेक्टर लिखने आया और अगर आपको डायग्राम याद है तो Porifera has no body cavity means it is acoelomate, it is asymmetrical, it has the cellular grade organisation. तीन पॉइंट बन गए आपके। चौथे पॉइंट में आप एग्जाम्पल दे दो, वरना वन एंड हाफ मिलेगा तो वो आगे से आगे चल के टू मार्क्स हो जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ से भी अगर आप याद करोगे तो बहुत है। अब एसिलोमेट में प्लेटी हेलमिंथस भी आता है, फिर स्यूडोसिलोमेट में एक ही ऑर्गेनिज्म आता है, वो आता है एस्केलमिंथस। यूसिलोमेट में बाकी सारे ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं। तो एक एक करके सभी फाइलम को हम लोग पढ़ते हैं। तो सबसे पहला फाइलम है पोरीफेरा। फाइलम पोरीफेरा का जो बॉडी प्लान है वो एकदम सिंपल है, मतलब कि सेलुलार ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, सेल से टिश्यू बने ही नहीं है। हमारी बॉडी में कैसा हर चीज़ के लिए अलग प्रोसेस है, डाइजेशन का अलग प्रोसेस, सर्कुलेशन का अलग प्रोसेस, एक्सक्रीशन का अलग प्रोसेस, बट ये ऑर्गेनिज्म एकदम सिंपल है। और हम लोग कैसे हैं, कॉम्प्लेक्स है, खाना खाते हैं तो वो कितनी देर तक डाइजेस्ट होता है, बट ये ऑर्गेनिज्म कैसे हैं, अपना खाना खाते हैं और फिर उसके बाद उनका डाइजेशन भी तुरंत हो जाता है। तो ये सिंपलिएस्ट बॉडी प्लान है और इनको हम लोग बोलते हैं स्पॉन्जेस। ये अपनी बॉडी पे बहुत सारे पोर्स मतलब छेद रखते हैं, उनको हम लोग ऑस्टिया बोलते हैं, ऑस्क्यूला बोलते हैं। ये एक्वाटिक एनिमल्स होते हैं, इनमें से बहुत सारे मरीन होते हैं, कुछ फ्रेश वाटर ड्वेलर्स, ड्वेलर्स मतलब रहवासी, मरीन मतलब कि सॉल्टी वाटर और कुछ फ्रेश वाटर में रहने वाले होते हैं। एनिमल्स आसिमेट्रिकल होते हैं, जैसा मैंने वहाँ पे बताया था। इनके पास स्पेशल टाइप ऑफ सेल्स होते हैं, कोलार सेल। और ये जो एनिमल्स होते हैं ये हमेशा किसी ना किसी सबस्ट्रेटम मतलब किसी ना किसी ऑब्जेक्ट से अटैच्ड रहते हैं, जिसके कारण ये लोकोमोशन मतलब मूवमेंट नहीं करते हैं, किसी ना किसी चीज़ से जुड़े हुए रहते हैं। इसीलिए इनको कहा जाता है सीडेंटरी एनिमल्स। इनकी स्पॉन्जी बॉडी में स्पिक्यूल्स होते हैं, स्पॉन्जिन फाइबर्स होते हैं, और जो स्पिक्यूल्स होते हैं वो बने रहते हैं कैल्शियम कार्बोनेट से या सिलिका से। अब ये ऑर्गेनिज्म अपना खाना कैसे खाते हैं वो बताता हूँ। ये एनिमल सबसे पहले बहुत सारा वाटर ले लेते हैं ऑस्टिया से। ऑस्टिया यहाँ पे प्रेजेंट है, यहाँ से ये बहुत सारा वाटर ले लेंगे। वाटर लेने के बाद उसमें बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म भी आए होंगे, हो सकता है एक दो छोटे छोटे माइक्रोब्स भी आ गए हों।
उसके बाद जो ऑस्क्यूलम है वहाँ से वो वाटर निकाल देंगे और जो अंदर ऑर्गेनिजम्स हैं उनको अपने पास रख लेंगे। तो ये छानने की तरह काम करते हैं, जैसे चाय को छाने तो उसमें से चाय पत्ती बच जाती है, तो वो चाय पत्ती लिविंग ऑर्गेनिज्म है, बाकी जो चाय वो पानी है, चाय निकल गई, वो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो बच गए। तो उस तरीके से ये अपना खान पान रखते हैं। एनिमल ये बडिंग से रिप्रोड्यूस करते हैं, मतलब ये असेक्सुअल मेथड है, बट सेक्सुअल मेथड भी रहता है इनके पास। और इसके अलावा इनके पास रीजनरेशन की अच्छी खासी एबिलिटी है, एक पार्ट अगर आप लोग काट दो तो दोबारा रीजनरेट कर सकते हैं। इसके एग्जाम्पल्स आप लोग देख सकते हैं, बाथ स्पॉन्जेस, आइकॉन, हेयालोनिमा, यूप्लेक्टेला एक्सेट्रा, ये सब एग्जाम्पल्स हैं। अब फाइलम निडेरिया, तो फाइलम निडेरिया मतलब इनकी बॉडी जो होती है या ये तो या तो ये सिलेंड्रिकल होती है या तो ये अम्ब्रेला की तरह होती है। अगर ये सिलेंड्रिकल है तो इसे हम लोग बोलेंगे पॉलिप, अगर ये अम्ब्रेला मतलब छाते की तरह है इसे हम लोग बोलेंगे मेड्यूसा। ये एनिमल्स मरीन वाटर होते हैं, कुछ ही लोग होते हैं जो फ्रेश वाटर में रहते हैं। और ये इनकी बॉडी रेडियली सिमेट्रिकल होती है और डिप्लोब्लास्टिक होती है, मतलब एक डेड लेयर होगी, बाकी एक्टोडर्म और एंडोडर्म होगा। नाइडोब्लास्ट बियरिंग सेल्स, अभी इनकी जो बॉडी होती है उसमें टेंटिकल्स होते हैं बहुत सारे, तो ये टेंटिकल्स में क्या होते हैं, नाइडोब्लास्ट सेल होते हैं। नाइडोब्लास्ट सेल्स क्या करते हैं, टॉक्सिन रिलीज करते हैं। जैसे अगर हम लोग पानी में जेली फिश के कांटेक्ट में आते हैं तो हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा इरिटेशन होने लगती है, इचिंग होने लगती है। तो ये किसके कारण होता है, क्योंकि उनकी बॉडी में नाइडोब्लास्ट सेल होते हैं उनके टेंटिकल्स पे। तो वो नाइडोब्लास्ट सेल जब भी यहाँ पे कोई मक्खी या कोई और आके, वैसे तो ये वाटर में रहते हैं तो वहाँ पे तो पहुँचेंगे नहीं, जैसे यहाँ पे कोई फिश आई और उसके बाद उसने यहाँ पे टॉक्सिन को इंजेक्ट हुआ उनके अंदर, तो टॉक्सिन एक बार उसके अंदर इंजेक्ट हुआ तो वो मर जाएगी। मरने के बाद जो हाइड्रा होगा वो यहीं से उसको अपने अंदर ले लेगा और यहीं से फिर बाहर भी कर देता है। मतलब इसका इनहेल और एक्सहेल एक ही जगह से होता है। और जो नाइडोब्लास्ट सेल्स होते हैं वो प्रोटेक्शन के लिए भी अच्छे खासे होते हैं। इसका एग्जाम्पल है हाइड्रा, एनिमोन, फिजेलिया, ऑरिलिया मतलब जेलीफिश और कोरल्स। कोरल्स जो होते हैं वो गहने बनाने के अच्छे खासे काम आते हैं। एनिमोन किसी के भी ऊपर चढ़ जाते हैं और फिर उनके ऊपर चढ़ के सवारी करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब आपको मैं बता देता हूँ पैरासाइट, एंडोपैरासाइट और एक्टोपैरासाइट। तो पैरासाइट मतलब वो ऑर्गेनिजम्स जो दूसरे इंसानों के ऊपर फीड करते हैं, मतलब कि जो दूसरे ऑर्गेनिज्म को दर्द पहुंचाते हैं और फिर उनसे अपना फ़ायदा करते हैं। पैरासाइट्स के लिए जैसे मच्छर हो गया, मच्छर के लिए हम लोग ऑडियंस है और वो हमारे लिए पैरासाइट है, मतलब वो हमारे ऊपर फीड करेगा, हमारी चीज़ों को वो खाएगा, जैसे वो हमारा खून लेता है। तो एंडो पैरासाइट मतलब वो अंदर रहेगा, अंदर का पैरासाइट, और एक्टो पैरासाइट मतलब बाहर का पैरासाइट। तो ये कुछ चीज़ें क्लियर रखें।
तो प्लेटी हेलमिंथस में ये हमें काम आने वाला है। 2020 मार्च में आ चुका है ये फाइलम, जिसमें हम लोग को एक नाम लिखना था तीनों में से, तो मैंने लिखा है, मुझे उम्मीद है आप लोगों ने भी लिखा होगा। तो इनकी बॉडी जो होती है वो सिलेंडर की तरह होती है और फ्लैट होती है। फ्लैट मतलब एकदम चपटी होती है, जिसे, जिसके लिए इनको हम लोग फ्लैट वॉर्म्स भी बोलते हैं। ये एनिमल्स जो होते हैं वो एंडोपैरासाइट होते हैं, मतलब हमारी बॉडी में भी हो सकते हैं ये। कुछ लोग फ्री लिविंग होते हैं, कुछ एक्वाटिक होती हैं। बॉडी एसिलोमेट होती है, मतलब बॉडी कैविटी नहीं होती है, और बायलेटरली सिमेट्रिकल, मतलब दो पार्ट में डिवाइड हो सकते हैं। बॉडी ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, मतलब तीनों जर्म लेयर से बने रहते हैं, एंडोडर्म, एक्टोडर्म और मेसोडर्म। एनिमल्स हर्माफ्रोडाइट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट मतलब दोस्तों कि इनके बॉडी के अंदर दोनों चीज़ें प्रेजेंट रहेंगी, ओवरी और टेस्टिस दोनों प्रेजेंट रहेंगे, मतलब दोनों मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम इनकी बॉडी में प्रेजेंट रहेंगे। इनके एग्जाम्पल हैं planaria, liver fluke, tapeworm etcetera. सभी फाइलम के आपको बस चार कैरेक्टर्स याद रखे हैं दोस्तों। चार कैरेक्टर आप लोगों ने अगर याद रखा है तो आपका काम ईजी हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं फाइलम एस्केलमिन्थस पे। फाइलम एस्केलमिन्थस के जो वॉर्म्स, मतलब कि जो केचुए होते हैं, ये राउंडेड होते हैं। राउंडेड होने के कारण थ्रेड लाइक होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं, जिसके कारण इसे हम लोग बोलते हैं राउंड वॉर्म। इनकी बॉडी फ्री लिविंग, मतलब ये फ्री लिविंग होते हैं या एंडोपैरासाइट, मतलब बॉडी के अंदर रहने वाले होते हैं। Free living organisms are either aquatic और टेरेस्ट्रियल, मतलब पानी में भी रह सकते हैं, ज़मीन पे भी रह सकते हैं। इनकी बॉडी ट्रिप्लोब्लास्टिक, मतलब तीनों जर्म लेयर होते हैं, और स्यूडोसिलोमेट होते हैं, मतलब बॉडी कैविटी किसी और चीज़ से बनी हुई होती है। इनकी बॉडी नॉन सेगमेंटेड होती है, मतलब डिव-, डिवाइड नहीं कर सकते, और ये टफ क्यूटिकल से कवर्ड रहती है। क्यूटिकल मतलब लेयर जिससे ये कवर्ड रहती है। और ये एनिमल्स यूनिसेक्सुअल होते हैं, मतलब एक ही रहेगा, या तो ओवेरी रहेगा या तो टेस्टिस। तो जैसा आप लोग यहाँ पे देखें तो ये मेल एस्केरिस है, मेल एस्केरिस फीमेल एस्केरिस से छोटा होता है। और एग्जाम्पल्स है इसके एस्केरिस, जिसको हम लोग बोलते हैं इंटेस्टिनल वॉर्म्स, मतलब ये हमारी बॉडी के इंटेस्टाइन के अंदर रहते हैं। और ये बॉडी के इंटेस्टाइन के अंदर रहते हैं, मतलब ये लोग ऑलरेडी डाइजेस्टेड फूड खाते हैं, और डाइजेस्टेड फूड खा खा के इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम था वो ख़त्म हो चुका है एवोल्यूशन में। मतलब इनकी बॉडी का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो वेल डेवलप्ड नहीं है। बोर्ड एग्जाम में अगर गिव रीज़न में आया आपको कि why the digestive system of the, um, Ascaris is not well developed, so आपको यही रीज़न लिखना है कि वो ऑलरेडी डाइजेस्टेड फूड खाते हैं तो उसको डाइजेशन की क्या ज़रूरत है। तो मगर बाई चांस अगर ये किसी ऐसे व्यक्ति के इंटेस्टाइन में आ गया जिसका हाजमा ठीक नहीं है तो फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि इंटेस्टाइन में जब खाना जाते तो ज़्यादातर डाइजेस्ट ही रहता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे एस्करिस, फाइलेरियल वॉर्म और लुलू।
लोलो हम लोगों ने सुना होगा दोस्तों, गाँव में बोलते हैं लोग। तो फाइलम एनालिडा पे पहुँचते हैं। फाइलम एनालिडा में आते हैं अर्थवॉर्म। चलिए हमारे दोस्त आ गए अर्थवॉर्म, इनसे हमारा पुराना नाता है हम लोगों का। लीच मतलब जोक और नेरिस, इनमें से कुछ को हम लोग अच्छे से जानते हैं, तीनों को मुझे लगता है हम लोग अच्छे से जानते हैं। तो इनकी जो बॉडी होती है वो सिलेंड्रिकल होती है, मेटामेरिकल, मेटामेरिकली मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक सेगमेंटेड होती है, लॉन्ग होती है, बड़ी होती है। ये एनिमल्स फ्री लिविंग होती हैं, कुछ एक्टोपैरासाइट मतलब बाहर से ये खतरनाक होते हैं। फ्री लिविंग एनिमल्स जो होते हैं वो मरीन हो सकते हैं, फ्रेश वाटर ड्वेलर्स हो सकते हैं, ज़मीन पे भी रह सकते हैं। अर्थवॉर्म को देखोगे तो आप लोग को ज़मीन पे ज़्यादा मिलता है। एनिमल्स ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, तीनों जर्म लेयर प्रेजेंट होती है। बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, मतलब दो पार्ट में ही डिवाइड हो सकती है बॉडी। और यूसिलोमेट होते हैं, मतलब बॉडी कैविटी होती है और बनी रहती है मेसोडर्म से। इनके पास सैटे या पैरापोडिया रहता है लोकोमोशन के लिए, या सकर भी रहता है। तो पैरापोडिया आप लोग को यहाँ दिख रहा है, आपको यहाँ पे दिखेगा आ, सैटे, और यहाँ पे भी आपको सैटे दिखेगा। तो इससे लोग लोकोमोशन मूवमेंट कर लेते हैं, रेंग कर ये चल लेते हैं। नेरिस को आप लोगों ने देखा होगा दोस्तों, बहुत ही डरावना दिखता है, मैंने इसे देखा था एक बार। Their body is covered with special cuticle, एक स्पेशल लेयर से इनकी बॉडी कवर्ड रहती है। ये एनिमल्स या तो हर्माफ्रोडाइट मतलब दोनों रहते हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम, या तो एक, दोनों हो सकते हैं। अब यहाँ पे पूछा है अर्थवॉर्म को फ्रेंड ऑफ फार्मर क्यों बोला जाता है? क्योंकि जो अर्थवॉर्म होता है, जो केचुआ होता है, वो मिट्टियों को अच्छे से फर्टाइल बना देता है, चाल देता है मिट्टियों को, इसीलिए इसे हम लोग बोलते हैं फ्रेंड ऑफ फार्मर्स। तो लीच जो होता है वो आयुर्वेदिक सिस्टम में कैसे यूज होता है? वाह दोस्तों, लीच जो होता है वो आयुर्वेदिक सिस्टम में भी यूज़ होता है। आपके मन में डाउट आया होगा। तो जी हाँ दोस्तों, होता है। कुछ दवाइयाँ होती हैं जो स्पेशल होती हैं, उनको बनाने में अगर लीच का यूज़ नहीं करेंगे तो वो शायद असर नहीं करेंगी। तो leech is very important in such medicines. तो उन दवाइयों के बारे में आप इंफॉर्मेशन जान सकते हैं गूगल से, तो उनमें ये यूज़ होते हैं आयुर्वेदिक सिस्टम ऑफ ट्रीटमेंट में। अब phylum Arthropoda, Arthropoda is one of the most important phylum because this is the largest phylum of the animal kingdom Animalia. इनकी बॉडी में जॉइंट अपेंडेजेस होते हैं। अपेंडेजेस मतलब लेग्स, जॉइंट एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, इसीलिए हम लोग बोलते हैं आर्थ्रोपॉड्स। अर्थ के पास सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ एनिमल्स है इस फाइलम में। सो फ्रेंड्स, अगर हम लोग को फाइलम आर्थ्रोपोडा जानना है तो आप अपने आजू बाजू देखिए, आपको जो ऑर्गेनिज्म दिख गया उसमें से 80% चांसेस है कि वो आर्थ्रोपोडा का ही होगा। हमें ज़्यादातर अपने रूम में कॉकरोच दिखते हैं, जी हाँ वो आर्थ्रोपोडा का है। खेत में जाते हैं हमें तितलियाँ दिखती हैं, आर्थ्रोपोडा की हैं। खटमल दिखते हैं तो वो भी आर्थ्रोपोडा के हैं। तो जोक सा पार्ट था। अभी आर्थ्रोपोडा के बारे में जानते हैं। डीपेस्ट ओशन मतलब गहरे से गहरे नदी से लेके ऊंचे ऊंचे पहाड़ों तक आपको दिखेगा आर्थ्रोपोडा फाइलम के एनिमल्स मतलब हर जगह पाए जाते हैं, ये इतने ज़्यादा फेमस हैं, मतलब बहुत ज़्यादा इनके वेराइटीज़ हैं। तो फाइलम आर्थ्रोपोडा 2020 बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। आपको कॉकरोच की फ़ोटो दी गई थी और पूछा था कि ये कौन से फाइलम में जाता है, और ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है और उसके साथ साथ इसका एक्सोस्केलेटन किससे बना हुआ होता है। तो यही सब आपको लिखना था। तीन मार्क का आया था, मैंने अच्छे तरीके से लिखा है, आप लोगों ने भी लिखा होगा तो अच्छी बात है। अब इनकी बॉडी ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीनों जर्म लेयर होते हैं, यूसिलोमेट मतलब बॉडी कैविटी होती है, बायलेटरली सिमेट्रिकल मतलब दो पार्ट में डिवाइड हो सकती है और सेगमेंटेड होती है। अब चिटनस एक्सोस्केलेटन इनकी बॉडी में प्रेजेंट रहता है। चिटनस मतलब ब्राउन कलर का एक्सोस्केलेटन। एक्सोस्केलेटन मतलब इनकी जो बोन्स होंगे वो शरीर के ऊपर होंगे। हमारी बॉडी कैसी है, एंडोस्केलेटन है, तो इस तरीके से इनका एक्सोस्केलेटन होता है। और ये एनिमल्स यूनिसेक्सुअल होते हैं। Example crab, spider, scorpion, millipede, centipede, cockroach, butterfly, honey bee etcetera, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं इसके। तो कॉकरोच को एक ध्यान में रख लें बस, वो उतना उतना काफ़ी है। अब ये फाइलम आर्थ्रोपोडा के एनिमल्स थे। अब आते हैं हम लोग फाइलम मोलुस्का पे। फाइलम मोलुस्का भी ज़्यादा पीछे नहीं है, आर्थ्रोपोडा के बाद फाइलम मोलुस्का का ही नंबर आता है। तो phylum Mollusca is the second largest phylum in the animal kingdom. और इनकी बॉडी सॉफ्ट और स्लिमी होती है, मतलब इन फिसल जाएँगी अगर आप लोग इनके शरीर पर अपना हाथ रखोगे तो उंगलियां फिसलने लगेंगी, इसीलिए इन्हें हम लोग मॉलस्क बोलते हैं। ये एनिमल्स या तो मच पानी में रहने वाले रहते हैं, टेरेस्ट्रियल रहते हैं, कुछ लोग एक्वाटिक होते हैं, कुछ लोग मरीन में रहते हैं और कुछ लोग फ्रेश वाटर मतलब साफ पानी में ही रहना पसंद करते हैं। जैसे ऑक्टोपस यहाँ पे परफेक्ट एग्जाम्पल दिया गया है। इनकी बॉडी जो होती है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, मतलब तीन जर्म लेयर, यूसिलोमेट मतलब बॉडी कैविटी होती है, नॉन सेगमेंटेड मतलब सेगमेंट्स में डिवाइड नहीं कर सकते। और एक ही ऑर्गेनिज्म है जैसे स्नेल, एक इसकी बॉडी शो करती है बायलेटरल सिमेट्रिकल, मतलब कि फाइलम मोलस्का में जितने भी ऑर्गेनिज्म है सबकी बॉडी बायलेटरली सिमेट्रिकल है, एक ऑर्गेनिज्म को छोड़ के जो है स्नेल, स्नेल आपका असिमेट्रिकल है। तो ये एक्सेप्शन था, बस आप लोग याद रखें बायलेटरली सिमेट्रिकल है बाकी सबकी बॉडी। और इनकी बॉडी जो है वो तीन पार्ट में डिवाइड हो सकती है, हेड, फुट और विसरल मास, मतलब नीचे का पार्ट विसरल मास। और विसरल मास जो होता है वो मेंटल से कवर्ड रहता है। मेंटल आपकी एक लेयर है, लेयर मतलब एक परत, उससे कवर्ड रहता है। और ये मेंटल जो रहता है वो एक कलकेरियस सेल, कैलकेरियस मतलब कैल्शियम से बना हुआ सेल सिक्रीट करता है, जिसके कारण जो सेल होता है वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर होता है। जैसे आप लोग टोर्टोइस को देखते होगे तो किस तरीके से उसका सेल कितना तगड़ा होता है। और कुछ के सेल जो होते हैं एक्सटर्नल होते हैं, कुछ के इंटरनल होते हैं और कभी-कभी एब्सेंट भी होते हैं। एनिमल्स यूनिसेक्सुअल होते हैं, एग्जाम्पल बायवेल्व स्नेल, ऑक्टोपस और जेलीफिश।
एक्सेट्रा बोला गया है। बट अगर यहाँ पे जेलीफिश आया और बोला ऑड मैन आउट, तो आपका ऑड मैन आउट है जेलीफिश, क्योंकि ये प्रीलियम एग्जाम में आ चुका है हम लोग के स्कूल में, तो इसीलिए मैंने आपको बता दिया। अब फाइलम इकाइनोडर्मेटा, फाइलम इकाइनोडर्मेटा में स्टार फिश आती है दोस्तों। इसमें स्टार फिश को हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हैं। तो कैलकेरियस स्पाइंस, स्पाइंस मतलब कांटे, कैल्शियम से बने हुए कांटे प्रेजेंट रहते हैं इनकी बॉडी पे, इसीलिए हम लोग बोलते हैं इकाइनोडर्म्स। एनिमल्स जो होते हैं वो सिर्फ ओशन में पाए जाते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मतलब तीन जर्म लेयर्स होती हैं, और यूसिलोमेट मतलब बॉडी कैविटी होती है। रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं ये एडल्ट एज में, बट जब लार्वल स्टेज होता है मतलब छोटे रहते हैं तब ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं। लोकोमोशन कैसे करते हैं? ये ट्यूब फीट से करते हैं। ये पॉइंट इम्पोर्टेंट है दोस्तों। हो सकता है आपको स्टार फिश का फोटो दिया जाए, पहले पूछे ये एनिमल कहाँ, एनिमल का नाम पहचानिए, फिर एनिमल कहाँ का है, कौन से फाइलम का है, फिर उसके बाद ये अपना लोकोमोशन कैसे करता है, तो ट्यूब फीट से। ट्यूब फीट याद रखें आप लोग। ट्यूब फीट और किसके लिए यूज आता है? अपने प्रे मतलब अपने शिकार को पकड़ने के लिए काम आता है। प्रे मतलब शिकार और प्रेडिटर मतलब शिकारी। ये एनिमल्स कुछ सेडेंट्री होते हैं, मतलब एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाते। अब इनका स्केलेटन जो होता है वो कैलकेरियस स्पाइन्स मतलब बोन्स नहीं होते हैं, कांटे होते हैं इनकी बॉडी में, और कुछ कुछ के प्लेट्स रहते हैं, मतलब फ्लैटेड, फ्लैट रहते हैं। और एनिमल्स के पास गुड एबिलिटी होती है रीजनरेशन की। और एनिमल्स ज़्यादातर ये यूनिसेक्सुअल हैं, जैसे example star fish, sea urchin, brittle star, sea cucumber etcetera. अब हेमिकॉर्डेटा, हेमिकॉर्डेटा मतलब कि इनकी बॉडी डिवाइड हो सकती है तीन पार्ट में, प्रोबोसिस ऊपर का पार्ट, कोलार और फिर ट्रंक, तीन पार्ट में इनकी बॉडी डिवाइड हो सकती है। नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है प्रोबोसिस रीजन में और इसके कारण ही इसे बोलते हैं हेमिकॉर्डेट्स। अब animals in the phylum Hemichordata are referred as hemichordates, give reason, या फिर वाई करके आपको वन मार्क का पूछ दिया। तो नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है प्रोबोसिस रीजन में ही सिर्फ, इसीलिए हेमिकॉर्डेटा मतलब हाफ कॉर्डेट। ये आधे कॉर्डेट्स होते हैं, पूरे कॉर्डेट्स नहीं होते हैं, पूरे में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट नहीं होता है, सिर्फ प्रोबोसिस रीजन मतलब यहाँ पे, तो उसे हम लोग बोलते हैं हेमिकॉर्डेट्स। और इनका दूसरा नाम भी है एकॉन वॉर्म्स। फ्लैट वॉर्म पढ़ा, राउंड वॉर्म पढ़ा, अब पढ़ रहे हैं हम लोग एकॉन वॉर्म्स। और ये एनिमल्स कैसे होते हैं? मरीन होते हैं, और कुछ लोग रेंगने की आदत रहती है, मतलब, अ, सैंड मतलब मिट्टी में कुछ लोग रेंगते भी हैं रेत में, सैंड मतलब रेत। और बैलंगोलॉसिस और सैकोग्लॉसिस आपका एग्जाम्पल है। एनिमल्स जो होते हैं वो एक से ज़्यादा भी फेरेंजियल गिल स्लिट्स होती हैं इनकी बॉडी में। अब ऐसा क्वेश्चन मत पूछना कि मतलब इनको तो फिर रेस्पिरेशन में प्रॉब्लम होता ही नहीं होगा ब्रीदिंग में।
तो ऐसा कुछ नहीं है, एक से ज़्यादा फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं तो ये आराम से अपना गैसियस एक्सचेंज कर लेते हैं। और इनका जो बॉडी होता है वो यूनिसेक्सुअल होता है और कुछ लोग हर्माफ्रोडाइट हो सकते हैं, ज़्यादातर यूनिसेक्सुअल। अब कॉर्डेटा आ गया हम लोग का फाइलम। फाइलम कॉर्डेटा हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं दोस्तों, तो वही कैरेक्टर्स यहाँ पे भी लिखे गए हैं और इसीलिए मैं कैरेक्टर्स आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। तो फटाफट मैं चैप्टर्स को कंप्लीट करता हूँ दोस्तों, यही हमारे चैनल की विशेषताएं हैं, इसी बात पे सब्सक्राइब करते चलें। अब फाइलम कॉर्डेटा जो है वो तीन सब फाइलम में डिवाइडेड है और सब फाइलम में आता है पहला यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और फिर वर्टिब्रेटा। तो यूरोकॉर्डेटा एनिमल्स जो होते हैं वो मरीन मतलब ओशन में रहने वाले होते हैं। इनकी बॉडी स्किन लाइक टेस्ट और ट्यूनिक, मतलब स्किन नहीं होती इनकी बॉडी में पर टेस्ट और ट्यूनिक होता है जिसे ये कवर्ड रहते हैं, वो भी स्किन की ही तरह होता है बट स्किन नहीं होता है। लार्वल स्टेज में ये larva of these animals are freely swimming and notochord is present in only ten tail region. इनकी बॉडी में जो नोटोकॉर्ड होता है वो सिर्फ टेल रीजन में प्रेजेंट होता है, जिसके कारण इसे हम लोग बोलते हैं यूरोकॉर्डेटा। और टेल मतलब यूरो और कॉर्डेट मतलब नोटोकॉर्ड, तो tail Chordata, Urochordata. Larva metamorphose into adults. Metamorphose मतलब ट्रांसफॉर्म्स। जो लार्वा होता है, जो छोटा होता है जब, तो वो जब सी के बॉटम में जाता है वहाँ पे वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है एडल्ट में। अब वहाँ पे जाके वो ऐसा क्या करता है जिससे वो ट्रांसफॉर्म हो जाता है, वो एक रहस्य है। फाइंड कर सकते हैं आप लोग, गूगल को सब रहस्य पता रहते हैं। और generally these animals are hermaphrodite, ज़्यादातर ये लोग हर्माफ्रोडाइट होते हैं। अब पढ़ते हैं एग्जाम्पल्स, डोलियोलम और हर्डमैनिया और ऑइकोप्लूरा। अब पढ़ते हैं सिफेलोकॉर्डेटा। सिफेलोकॉर्डेटा मतलब पूरी बॉडी में इनके नोटोकॉर्ड प्रेजेंट रहता है, इसीलिए हम लोग बोलते हैं सिफेलोकॉर्डेटा। ये एनिमल्स स्मॉल होते हैं, फिश लाइक होते हैं, मरीन होते हैं। और जो फेरिंग्स होता है इनकी बॉडी का वो बहुत ही बड़ा होता है और उसमें बहुत सारे गिल स्लिट्स होते हैं रेस्पिरेशन, ब्रीदिंग, गैसियस एक्सचेंज के लिए। ये एनिमल्स यूनिसेक्सुअल होते हैं और एक एग्जांपल दिया गया है एम्फियोक्सस। अभी सब फाइलम वर्टिब्रेटा या क्रेनिएटा। तो वर्टिब्रेटा इसका नाम सुन के मुझे वर्टिब्रल कुछ याद आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम ही लोग आते हैं। तो इसमें क्या होता है कि जो बॉडी का जो नोटोकॉर्ड था वो रिप्लेस कर देता है वर्टिब्रल कॉलम। हमारी बॉडी में जो वर्टिब्रल कॉलम है उसकी जगह रहना चाहिए नोटोकॉर्ड, बट वर्टिब्रल कॉलम ने नोटोकॉर्ड को रिप्लेस कर दिया, इसीलिए उसे हम लोग बोलते हैं वर्टिब्रेटा।
और इनकी एनिमल्स में हेड जो होता है वो वेल डेवलप्ड होता है और जो ब्रेन होता है वो क्रेनियम क्रेनियम से प्रोटेक्टेड होता है, इसीलिए दिमाग पे जल्दी चोट नहीं लगती है, भले ही पीछे से कोई कितनी भी तेज़ से टपली मार के चला जाए। एंडोस्केलेटन जो होता है वो कार्टिलेजिनियस होता है, वो बोनी होता है, दोनों तरीके का हो सकता है। क्वेश्चन है, क्या आप बता सकते हैं कि आपका एंडोस्केलेटन कैसा है? तो हमारा एंडोस्केलेटन जो है वो बोनी है दोस्तों, क्योंकि बोन्स प्रेजेंट है, और ब्रेन क्योंकि क्रेनियम से प्रोटेक्ट होता है तो इसको हम लोग क्रेनिएटा भी बोलते हैं। कुछ कॉर्डेस जॉलेस होते हैं, जॉलेस मतलब इसको अग्नाथा भी बोलते हैं, और कुछ जॉ प्रोवाइड रहता है, इसीलिए हम लोग नैथोस्टोमेटा भी इसे बोलते हैं। अब सब फाइलम में वर्टिब्रेटा को छः क्लास में डिवाइड किया गया, जिसमें वर्टिब्रल कॉलम होते हैं उसको छः पार्ट्स में डिवाइड किया गया। तो छः पार्ट्स में जब डिवाइड किया गया तो छः क्लासेस। तो सबसे पहला क्लास है साइक्लोस्टोमेटा। साइक्लोस्टोमेटा का जॉ नहीं होता है दोस्तों, जबड़ा नहीं होता है, और उनके बिना इनका मुंह होता है जिसमें रहता है सकर। सकर मतलब ये सक कर सकता है, सोख सकता है। स्किन सॉफ्ट रहती है, इसकी स्किन पे कोई भी स्केल्स नहीं होते हैं। स्केल मतलब जैसा आप लोग फिश देखते हो तो उस पर स्केल्स होते हैं, और जो स्केल्स होते हैं वो ऐसे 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 हम लोग फिश बनाते हैं ना बचपन में, किस तरीके से बनाते थे, ये स्केल्स हो गए। तो ये स्केल्स उनकी बॉडी में नहीं होते हैं, स्किन सॉफ्ट होती है, अपेंडेजेस एब्सेंट होते हैं, पेयर्ड नहीं होते हैं, एंडोस्केलेटन कार्टिलेजिनियस होता है, ज़्यादातर एनिमल्स एक्टोपैरासाइट होते हैं। तो ये था क्लास साइक्लोस्टोमेटा। इसके एग्जाम्पल्स है पेट्रोमिजन और माइक्सिन। पेट्रोमिजन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, इनकी बॉडी में लेग्स नहीं होते हैं, तो ये लोकोमोशन सक्कर से करते हैं। एक जगह पे रहते हैं, वहाँ पे सक करके थोड़ा सा रोटेट होके फिर सक करते हैं, फिर आगे जाते हैं। क्लास पिस्कस, इसमें आती है हम लोग की मछलियाँ दोस्तों। तो ये डॉग फिश का एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसका साइंटिफिक नाम स्कॉलियोडॉन है। तो क्लास पिस्कस के जो एनिमल्स होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, पोइकिलोथर्म्स होते हैं, एक्वाटिक होते हैं जो मरीन और फ्रेश वाटर में रहते हैं। बॉडी स्पिंडल शेप्ड, मतलब बॉडी कुछ ऐसी रहती है, पहले ऐसी, फिर कर्व्ड, फिर सीधी, फिर ऐसी। मतलब यहाँ पे जो कॉर्नर साइड का है इसको हम लोग बोलते हैं स्पिंडल। और ये क्यों होती है? ताकि जब सामने से वाटर आए तो उसको काट के ये स्विमिंग कर सके। क्योंकि अगर आप लोग वाटर में एक लकड़ी सीधी है और उसको आप लोग पानी से धक्का, पानी को धक्का दोगे तो वो नहीं जाएगा, बट अगर उसी लकड़ी को आप लोग ऐसा कर दो तो वो आसानी से पानी को काट देगा। तो पानी को काटने के लिए इनकी बॉडी स्पिंडल शेप्ड होती है, ताकि जब सामने से पानी आए तो ये आसानी से उसको काट के आगे बढ़ सके। जैसे एरोप्लेन का सामने का जो पार्ट देखोगे आप लोग तो कुछ इसी तरीके से दिखता है, तो वो इसीलिए होता है ताकि वो हवा को काट सके।
जैसे आप लोग नीचे अगर एक बॉक्स गिराओ तो वो तुरंत गिर जाएगा, अगर वो राउंडेड है तो, तेल का डब्बा गिराओ आप लोग तो। बट अगर वहीं पे आप लोग एक रुमाल गिराओ तो वो बहुत टाइम लेगा, क्योंकि एयर से उसका बॉयंट फोर्स होता है। हम लोगों ने साइंस वन के फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है। तो पेयर्ड या फिर अनपेयर्ड फिन्स, फिन्स मतलब यहाँ ये जो फिन्स हैं पंख की तरह, ये फिन्स इनकी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। पेयर्ड मतलब या तो जुड़े हुए रहते हैं या तो अलग-अलग रहते हैं। और ये स्टीयरिंग ऑर्गन्स की तरह यूज़ होते हैं, मतलब फिन्स को अगर ये इधर रोटेट करेंगे तो वो उधर टर्न हो जाएंगे, स्टीयरिंग व्हील की तरह ये काम करते हैं। उधर रोटेट करेंगे इधर टर्न हो जाएंगे। डोर्सल फिन्स होती हैं आगे पीछे जाने के लिए, तो कंट्रोल की तरह होती हैं ये। एक्सोस्केलेटन जो होता है वो स्केल्स के फॉर्म में रहता है। स्केल्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये हैं स्केल्स इनकी बॉडी में। और एक कार्टिलेजिनियस होता है, मतलब या तो कान कांटा होता है और या तो बोनी, मतलब या तो बोन्स होते हैं। जैसे शार्क और व्हेल देखोगे तो इनकी बोनी होती है एंडोस्केलेटन, बट अगर आप लोग नॉर्मल फिश लाओगे, पापलेट, रोहू, तो इन सब का कार्टिलेजिनियस मतलब कांटेदार होता है। रेस्पिरेशन इन लोग गिल से करते हैं। गिल्स से अगर आप लोग रेस्पिरेशन देखना चाहते हो तो मछलियों को पानी से निकालो और फिर सामने रखो, फिर देखो आप लोग किस तरीके से वो रेस्पिरेशन करती हैं। एग्जाम्पल दिया गया है रोहू, पॉम्फ्रेट, दरियाई घोड़ा that is sea horse, shark, electric ray, stingray etcetera. अब बात करते हैं क्लास एम्फीबिया की। तो दोस्तों क्लास एम्फीबिया, क्लास एम्फीबिया में अगर जो एनिमल है वो लार्वल लाइफ में है, बहुत ज़्यादा छोटा है, तो वो सिर्फ ओशन में रेस्पिरेशन कर सकता है। बट अगर वो बड़ा हो गया है, एडल्ट लाइफ में आ गया है, तो वो दोनों जगह रेस्पिरेशन कर सकता है, ज़मीन पे भी और पानी में भी। तो दोनों जगह लिव कर सकता है अगर वो एडल्ट बन चुका है। बट नॉर्मल लार्वल लाइफ में वो सिर्फ एक्वाटिक रेस्पिरेशन कर सकता है। तो इसी तरीके से वो दोनों जगह रह सकता है। और उसके दो पेयर्स ऑफ अपेंडेजेस रहते हैं। डिजिट्स मतलब कि जो उंगलियां रहती है वो क्लॉज से प्रोवाइडेड रहती हैं। एक्सोस्केलेटन एब्सेंट रहता है। स्किन बिना डेरिवेटिव, मतलब डेरिवेटिव मतलब यहाँ पे स्केल्स हो गए जो मछलियों के ऊपर हम लोगों ने देखा था, वो इनकी बॉडी पे नहीं रहते हैं और ज़्यादातर मॉइस्ट मतलब गीले होते हैं रेस्पिरेशन के लिए। एक्सटर्नल ईयर एब्सेंट होता है, मतलब यहाँ पे अगर आप लोग ईयर देखें तो वो एब्सेंट होता है, बट टेम्पेनियम प्रेजेंट होता है। टाइम्पेनम जो होता है उससे इन लोग थोड़ा बहुत सुन सकते हैं, वो प्रेजेंट होता है। नेक एब्सेंट होता है, मतलब गर्दन इनकी बॉडी में होती ही नहीं है। और जो आइज़ होती हैं वो आई लिड से, eyes are prominent with eyelids, मतलब कि इनकी बॉडी में जो आईलिड्स होती हैं उनके ऊपर रहती हैं आईज, आंखें मतलब आईलिड्स के ऊपर रहती हैं। तो ये सारे कैरेक्टर्स हैं। अगर आप लोग ये दो पॉइंट देखें तो यहाँ से आपको चार पॉइंट मिलेगा, जैसे एक्सटर्नल ईयर is absent और दूसरा पॉइंट टिम्पेनियम is present, तीसरा पॉइंट नेक इज एब्सेंट, चौथा point eyes are prominent with eyelids.
तो इस तरीके से पॉइंट्स बनाना आप लोग सीखे दोस्तों। अब आता है क्लास रेप्टीलिया। कोल्ड ब्लडेड या फिर वार्म ब्लडेड, इन बातों को ज़्यादा ध्यान में रखें दोस्तों। ऐसा ही एमसीक्यू आपको पूछ सकता है, 2019 में आ चुका है। उसमें आया था dash is a cold blooded animal, तो पता नहीं कहाँ कहाँ से ऑप्शन लाए थे और उसमें एक ऑप्शन था स्नेक। तो बच्चे ने, बच्चों ने क्या किया, कुछ ने ह्यूमंस लिख दिया, कुछ ने बैट लिख दिया, तो स्नेक आपका आंसर राइट था। तो क्लास रेप्टिलिया की अगर हम लोग बात करें तो एनिमल एवोल्यूशन के कोर्स में ये पहला ऐसा एनिमल था जो टेरेस्ट्रियल एनिमल था विद द क्रीपिंग मूवमेंट, मतलब कि क्रीप करके मूवमेंट करने वाला ये पहला टेरेस्ट्रियल एनिमल था अगर हम लोग एनिमल एवोल्यूशन की बात करें तो। और ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, ये क्रीप करते हैं लैंड पे क्योंकि इनकी बॉडी लिफ्ट नहीं हो सकती, ऊपर नहीं उठ सकती। अगर इन लोग कोशिश भी करेंगे तो भी इन लोग नहीं कर सकते, बॉडी ऊपर नहीं उठ सकती, जिसके कारण इन लोग रेंगते हैं, क्रीप करते हैं। इनकी स्किन ड्राई होती है और स्केली होती है, जैसे आप लोग देखें तो यहाँ पे स्केल्स प्रेजेंट है। एक्सटर्नल ईयर गायब होता है इनका, नेक जो होता है वो प्रेजेंट रहता है हेड और ट्रंक के बीच में, यहाँ पे इनका है नेक रहता है। और डिजिट्स जो रहते हैं वो क्लॉज से प्रोवाइडेड रहते हैं, डिजिट्स इनके क्लॉज रहते हैं वहाँ पे। और ये एग्जांपल्स है टोर्टॉइज, लाइजर्ड, स्नेक। अब एव्स, एव्स मतलब कि वो एनिमल्स जो एरियल लाइफ के लिए अडॉप्टेड हों, मतलब ये एनिमल्स। तो दोस्तों इन लोग एरियल लाइफ मतलब कि सिर्फ उड़ने के लिए बने हैं ये वर्टिब्रेट्स। और ये वार्म ब्लडेड होते हैं, ये अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं और कांस्टेंट पे, मतलब ह्यूमंस भी वार्म ब्लडेड होते हैं। 37 degree Celsius is the fix temperature of the human body, तो उससे कम ज़्यादा जैसी होती है तुरंत उसको नॉर्मल फिर लाया जाता है। तो ये ऐसे नहीं होते कि अगर ज़मीन गर्म है या फिर मौसम गर्म है तो वो भी गर्म हो जाए, वो कांस्टेंट ही रहते हैं, ठंडी में भी उतने, गर्मी में भी उतने, जब तक कोई वायरल इफेक्ट या फिर बैक्टीरियल इफेक्ट नहीं आता है। इनकी बॉडी स्पिंडल शेप्ड होती है, मतलब कि जैसा आप लोग यहाँ पे देखें तो इनका जो हेड है वो इस तरीके से है और फिर यहाँ पे चौड़ा है, फिर उसके बाद पीछे पतला है। जैसा मैंने बताया एरोप्लेन का आगे पीछे का हिस्सा देखें तो वो उसी तरीके का होता है ताकि वो हवा को काट सके, उसी तरीके से इनकी बॉडी भी होती है जिससे इन, जिससे इन लोग आसानी से उड़ सकते हैं। फोर लिम्स जो थे इनकी बॉडी के वो मॉडिफाई हो गए विंग्स में एवोल्यूशन के साथ साथ, और डिजिट्स जो होते हैं वो स्केल्स या बियर स्केल से कवर्ड होते हैं या और क्लॉज उनके ऊपर रहते हैं, जैसे आप लोग यहाँ पे काले काले क्लॉज देख सकते हैं।
तो एक्सोस्केलेटन इनकी बॉडी में प्रेजेंट रहता है फीदर के फॉर्म में। नेक एबसेंट होता है, नेक प्रेजेंट होता है हेड और ट्रंक के बीच में। ये आपका हेड, ये आपका ट्रंक, ये आपका नेक। और जॉज जो होते हैं वो बीक में मॉडिफाई हो चुके हैं, जबड़े इनकी चोच में कन्वर्ट हो चुके हैं। और इनके एग्जाम्पल हैं parrot, pigeon, duck, peacock, penguin etcetera. ये सब एग्जाम्पल्स हैं एव्स के। अब Mammalia, class Mammalia is your last and your chapter will be finished. After that you have to study whole chapters that I have taught you. So for now I am going to teach you the class Mammalia. So presence of mammary gland is the typical character of Mammalia. मतलब इनकी बॉडी में जो मैमरी ग्लैंड होता है, जहाँ से मिल्क प्रोडक्शन होता है, वो ग्लैंड इनकी बॉडी में प्रेजेंट रहता है और वो टिपिकल कैरेक्टर होता है मैमेलिया का। अब यहाँ पे एनिमल्स जो होते हैं वो वार्म ब्लडेड होते हैं। इनकी बॉडी डिवाइड हो सकती है हेड, नेक, ट्रंक और टेल में। डिजिट्स जो रहते हैं वो नेल्स, मतलब डिजिट्स या तो नाखूने के फॉर्म में या तो क्लॉज के फॉर्म में या तो हूव्स के फॉर्म में हो सकते हैं। एक्सोस्केलेटन जो रहता है वो हेयर के फॉर्म में रहता है या फर के फॉर्म में रहता है। एग्जाम्पल्स इनके हैं elephant, human, kangaroo, dolphin, bat etcetera. अब ह्यूमन में मेल और फीमेल दोनों आते हैं दोस्तों, बट फीमेल में मेमोरी ग्लैंड रहता है, मेल में रहता है, ऐसा आपके मन में सवाल आया होगा। तो जी हाँ दोस्तों, मेल में भी मेमोरी ग्लैंड होता है बट वो अनडेवलप्ड होता है, वेल डेवलप्ड नहीं होता है। बट जो फीमेल का जो मेमोरी ग्लैंड होता है वो वेल डेवलप्ड होता है। तो ये फ़र्क होता है दोस्तों। तो मैमेलिया में हम लोग भी आते हैं, ये क्वेश्चन आ चुका है एव्स और मैमेलिया में डिस्टिंग्विश बिटवीन। मैंने पूरी तरीके से चार पॉइंट्स लिखे हैं, आपने भी लिखा होगा तो आपको दो मार्क्स मिलेंगे। तो फिलहाल तो हम लोग 2021 की बात कर रहे हैं, मिशन 2021 की, तो हम लोग उसी की प्रिपरेशन करेंगे। जो हो गया उसे भूल जाएँगे, खाली क्वेश्चन पेपर याद रखेंगे कि कैसा बोर्ड में आया था, उसके हिसाब से प्रिपेयर करेंगे। सैम्पल पेपर्स तो मैं आपके लिए प्रिपेयर कर चुका हूँ और जैसे ही जून का महीना आएगा वैसे ही मैं आपको सैम्पल पेपर्स प्रोवाइड कर दूँगा। और जब तक आपको सारे चैप्टर्स अच्छे से क्लियर ना हो जाए तब तक आप लोग सैम्पल पेपर्स को ना देखें तो बेहतर होगा, क्योंकि बिना सारे डाउट्स को क्लियर किए अगर आप सैम्पल पेपर देखोगे तो आपके मन में पूरा डर पैदा हो जाएगा कि यार मुझे एक भी क्वेश्चन तो आ ही नहीं रहा है, लगता है मैं फेल हो जाऊंगा। तो ऐसे ऐसे सवाल आने लगेंगे या फिर कम परसेंट आ, आएगा। बट ऐसा नहीं होगा। अगर आप लोग सभी चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ लेंगे, सभी चैप्टर्स आपको अच्छे से याद हो जाएंगे, तब आप अगर लोग सैम्पल पेपर आप लोग देखोगे तो आपको ईजी लगेगा वो। तो ये था हम लोग का animal classification chapter number six. बहुत ही ईजी चैप्टर था, खाली आप लोग को कैरेक्टर्स याद रखने हैं चार चार। पहला character, last character is the important and you have to learn all the characters of the class. तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे seventh lesson, that is introduction to microbiology. आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।